हेलो गाइस, सो यार welcome back and भाई आ चुका हूं मैं फिर से एक और न्यू वीडियो लेकर। और गाइस आज के इस वाले मैच में होता क्या है ना भाई, मेरे मैच में एक हैकर आता है और वो जो हैकर था भाई साहब वो मेरे साथ पोचिंकी उतरता है और फिर मेरा और उसका आमना सामना होता है। अब देखने वाली बात यह होगी कि भाई साहब होता क्या है। खैर इससे पहले यार हम गेम प्ले में आगे बढ़े, भाई साहब मैंने यार कल वाली वीडियो में आप सभी को यार टेडी की गर्लफ्रेंड का फोटो दिखाया था। अब भाई उसके बाद मेरे को तो हंसी आई आई और उसके साथ भाई जितने भी मतलब मैंने कमेंट्स पढ़े भाई सब बोल रहे भाई मज़ा आ गया मज़ा आ गया। तो अब देखो यार फटाक से टेडी को बुला लेते हैं। अब देखो वो आता नहीं है, है ना, लेकिन आज उसको बुलाना पड़ेगा क्योंकि आज मेरी बारी है झंड मारने की। वो हमेशा मेरी झंड मारता रहता है, आज मेरी बारी है झंड मारने की और हम मिल के हंसते हैं उसके ऊपर। तो मैं फटाक से बुला लेता हूँ। टेडी भाई आजा भाई, तेरे को बुला रहे हैं। भाई मना कर रहा है, बोल रहे नहीं आऊँगा। भाई आजा, तेरे पंटर लोग तेरे को बुला रहे हैं, आजा यार।
हाँ भाई क्या है यार, क्यों परेशान कर रहे हो गरीब को?
और भाई कैसा लग रहा है?
भाई ऐसा है ना देख, मजे मत ले मेरे।
अच्छा बेटा तू मेरी डेली झंड मारता, आज मैं तेरी झंड नहीं मार सकता?
ठीक है भाई हंस ले भाई हंस ले, और पंटर लोग तुम भी हंस रहे हो मेरे ऊपर, दिल से बुरा लगता है यार।
अबे टेडी देख भाई, मैंने तो पहले ही बोल दिया था भाई मत पड़ इन चक्करों में, वो काट के चली जाएगी, और काट के गई और तू अब नशे काटता फिर रहा है।
ओ भाई नसनी उसनी काट रहा मैं, ठीक है तेरा भाई स्ट्रॉन्ग है।
हाँ भाई देखा आपने कितना स्ट्रॉन्ग है तू। गाइज आपको पता होगा कि जब इसका काट के गई थी वो, तो भाई दो तीन दिन तक ये वीडियो में नहीं आया था भाई, लवारिसों की तरह पड़ा रहता था।
कोई नहीं भाई कोई नहीं, हमें तो अपने ने लूटा, गैरों में कहाँ दम था, हमें तो अपनों ने लूटा।
ओ भाई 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 बस रुक जा भाई, रुक जा, थम जा थम जा। ये शायरी उरी भाई यहाँ मत मार यार, तेरे को इतनी बार समझाया कि ये सब काम बेकार होते हैं, तू छोड़ दे इन सब कामों को, पर नहीं तू तो सुनता ही नहीं है। अब देख इस वाले मैच में क्या है ना कि मेरा एक हैकर के साथ आमना सामना हुआ है, तो ये देख कि मैं उस हैकर को कैसे मारता हूँ। और ये सब काम छोड़ दे, ये लड़कियों के पीछे घूमना और शायरी उरी मारना, आशिक कहीं का।
कोई नहीं भाई बोले आज तो मेरी झंड मार रहा है, अब देख आने वाली वीडियोस में तेरी कितनी गंदी झंड मारता हूँ। अभी तो मैं जा रहा हूँ, तूने आज बहुत झंड मार दी मेरी। बाय।
तो भाई आज मतलब टेडी की मैंने क्या ही झंड मारी भाई, दिल को सुकून मिल गया यार। हर वीडियो में वो मेरी झंड मारता था, आज भाई उसके ऊपर जो हंस के मजा आया है ना उसका क्या ही कहना है।
बहुत लंबे हैं।
खैर हमारा तो ये चलता रहेगा। देखो अभी फिलहाल की बात करें तो यार देखो मैं उतरा तो पोचिंकी, और पोचिंकी में भाई साहब वही हैकर आता है फास्ट स्पीड जिसने लगा रखा था हैक। खैर अभी फिलहाल की बात करें तो देखो मेरे को यूएमपी मिलती है। अब जैसे ही यूएमपी मिलती है ना तभी भाई कुछ बंदे मेरे राइट हैंड साइड में कूदते हैं।
एक कूदा मेरे मेरे को कोई कूदा।
अब इस वाले बंदे को यार आप ध्यान से देखो बिल्कुल। अब यहाँ पर यार जैसे ही मैंने उसको बहुत ज्यादा डैमेज दिया, ये भाई सामने वाले गड्ढे के अंदर चला जाता है। अब जैसे इसके ऊपर रश कर रहा था तभी भाई साहब ये फास्ट स्पीड हैक लगा के एकदम से गड्ढे के अंदर निकला। मतलब दोबारा देखो ये सीन।
The location.
गाइस यार मतलब क्या ही सीन था ये। जैसे ही मैंने उसको डैमेज देकर लिट करा ना तो उसने सोचा भाई अब तो नहीं बचूँगा, तो उसने स्पीड हैक लगाया और गड्ढे के अंदर से निकल के एकदम भाग रहा था। लेकिन भाई तुम्हारे भाई का एम अच्छा है तो मैं उसको ईजिली मार देता हूँ। खैर उस वाले गेम प्ले में इतना ही था। अब आ जाते हैं यार इस वाले गेम प्ले में, और इस वाले गेम प्ले में तुम्हारे भाई ने जो तबाही मचाई है ना, मतलब ये देखना बस आप।
कोई भी नहीं दिखा।
खैर इस वाले गेम प्ले में मेरे को आगे जाके एम टू फोर नाइन मिल जाएगी।
नहीं दिखा कोई भी।
और भाई इतना काफ़ी है यार आपको बताने के लिए, क्योंकि आपको पता है कि जब यार मेरे को एम टू फोर नाइन मिल जाती है तो क्या ही मतलब खेलता हूँ मैं। खैर अभी फिलहाल की बात करते तो देखो हम उतरे थे जॉर्जोपोल, और जॉर्जोपोल में भाई हमारे अलावा कोई भी नहीं आता, तो हम यहाँ पे थोड़ी लूट वगैरह करते हैं और यहाँ से पहली फुर्सत में निकल लेते हैं। अब बंदे ढूंढते ढूंढते हम रोजोक की तरफ जा रहे थे और तभी हमें को लेफ्ट हैंड साइड में एक बंदा दिखता है और साथ ही पैरों की आवाज भी आती है। तो मैं यार अपनी बुगाटी चिरांद को यहाँ पे रोक लेता हूँ। और अब देखो यहाँ पे एक बंदा आएगा जो कि यार मेरे को कितना <laughs> ज्यादा कंफ्यूज करेगा, बस देखते जाओ आप।
कोई है।
अब सबसे पहले यार मैं भाग के ऊपर जाता हूँ जिससे कि यार मेरे को एक अच्छा एंगल मिले। और तभी यार मेरे को आवाज आती कि एक जो बंदा है वो हमारी बिल्डिंग के नीचे आ गया। तो भाई साहब मैं ऊपर से सीधा नीचे कूद के उसके ऊपर रस कर देता हूँ, लेकिन वो जो बंदा था वो चालू था, वो क्या करता है भाई ऊपर चला जाता है। अब जैसे ही मैं उसके ऊपर ऊपर रस करने जाता हूँ, ये नीचे कूद के भाग रहा था भाई, बंदा क्या ही भगा रहा था। खैर अब जैसे इसको नोक किया तभी इसका टीममेट आता है लेफ्ट से, और मेरे भाई यहाँ पर मैं इसको इजीली नॉक कर देता हूँ। खैर इसी के साथ यहाँ पर हमने इस वाले स्क्वाड के तीन बंदों को मार दिया था। अब इस वाले स्क्वाड का सिर्फ लास्ट वाला बंदा बचा था। अब यार यहाँ पे मेरी हेल्थ कम थी तो सबसे पहले मैं अपने आप को पेन किलर लगाता हूँ।
आया।
अब ध्यान देने वाली बात यह है ना कि गाइस यहाँ पे मेरे पास वेस्ट नहीं है, और तभी यार मेरे को आवाज आती है कि सामने की तरफ एक बंदा है जो कि यार अपने टीममेट को रिवाइव दे चुका है।
लेफ़्ट में। किसी के पीछे है।
और मैं सबसे पहले इधर आता हूँ और सीधा रस कर देता हूँ आगे।
आ गया।
और मेरे भाई यहाँ पर यार मेरे पास वेस्ट नहीं थी, डेट्स वाई यहाँ पर मैं इतनी जल्दी नॉक हो गया। खैर यहाँ पर यार उस वाले बंदे ने अपने टीममेट को रिवाइव दे दिया था, और यार रोजोक में सिर्फ ये तीन ही बंदे रहते तो हम इन तीनों बंदों को मार के यहाँ से निकल पड़ते हैं। और भाई अब इस वाले मैच में मैं कहीं पे भी नॉक नहीं होने वाला। अब इसके बाद यार हम बंदे ढूंढते ढूंढते पोचिंकी की तरफ जाते हैं, और तभी यार लीथल को यहाँ पे एक बंदा दिखता है।
Watch out.
बंदे
और मेरे भाई यहाँ पर यार मैं सीधा इसके मुंह पे डासिया लाके रोक देता हूँ। अब शायद ये यहाँ पे ये सामने वाले घर लौट के स्कूल की तरफ जा रहा होगा, और जैसे इसने गाड़ी आती हुई देखी ना तो ये प्रोन हो गया था, तो मार दिया भाई हमने इसको।
पहले स्कोप पे बैठा था।
भाई क्या ही गलत सीन हुआ इसके साथ। खैर अब इसके बाद यार हम बंदे ढूंढते ढूंढते फाइनली पोचिंकी की तरफ आते हैं। अब मैं जैसे ही इधर से जाता तभी मेरे को राइट हैंड साइड से ये जो घर है ना भाई, इसमें से एक बंदे के पैरों की आवाज आती है।
हम्म।
तो सबसे पहले यार मैं अपनी बुगाटी चिरान पीरो मैक्स को कवर में रोकता हूँ।
अब इसके बाद यार मेरे को इस वाले बंदे की बग्गी तो दिख जाती है, जो कि बग्गी यहाँ पे खड़ी है, लेकिन ये बंदा उस साइड है। खैर, अब इसको मारने के लिए मैं जैसे ही ऊपर आता हूँ तभी देखता हूँ ये सामने हार्ड स्कोप लेके खड़ा है। और मेरे भाई ऐसा हार्ड स्कोप यार कभी भी नहीं लेना चाहिए जब तक कि आपको ये कंफर्म ना हो कि जो सामने वाला एनिमी है वो वहीं से कर, मतलब पीक करेगा या नहीं करेगा। अब इस बंदे ने मतलब पता नहीं कहाँ ही हार्ड स्कोप ले रखा था और मैं इसको ईजिली मार देता हूँ। अब गाइस जैसे ही हम यहाँ से निकल लेते तभी भाई दो बोट आ जाते हैं।
इधर भी है एक।
और मेरे भाई इन बोट्स को यार हम बड़ी आसानी से मार देते हैं। अब बोट को तो यार आसानी से मार ही सकते हैं ना। खैर अब इसके बाद यार पोचिंकी में भी कोई नहीं था तो हम यहाँ से निकलते हैं और सीधा हम जा रहे थे फेरी पियर की तरफ, लेकिन तभी यार मेरे को यहाँ पे ये बंदा मिलता है। अब इस वाले बंदे को यार क्या ही कंफ्यूज करके मारा मैंने, और पता नहीं यार ये बंदा यहाँ पे इस सैक में क्या कर रहा था। खैर गाइस अब जो भी था भाई मैंने यहाँ पे इसको इजीली मार दिया। अब बंदा यार काफी ज्यादा अच्छा था क्योंकि इसके एमिंग से पता चल रहा था। अब यहाँ पे सब कुछ क्लियर हो जाता है तो हम अगेन बग्गी उठाते हैं। अब इसके बाद कहते हैं कि यार हमारे ठीक सामने एक ड्रॉप हुआ था तो मैं फटाक से इस ड्रॉप पे जा रहा था। अब इस वाले ड्रॉप पे जो भसड़ मचने वाली है ना भाई ये देखना आप। अब मैं जैसी ड्रॉप की तरफ जा रहा था भाई पहले से ही वहां पे सामने दो स्क्वाड की फाइट चल रही थी और भाई हम कर देते हैं थर्ड पार्टी।
ओ स्नाइपर वाले है बंदे।
अब सामने की तरफ मेरे को दो बंदे दिखते हैं। अब एक को तो मैं नोक कर देता हूं लेकिन दूसरा प्रोन हो गया था। खैर लीथल उस नोक वाले बंदे को फिनिश कर देता है। और भाई यहाँ पे सामने यार मेरे को घासों में थोड़ी हलचल दिखाई देती है तो मैं फायरिंग करता हूँ और वहां पे एक बंदा नोक हो जाता है।
पीछे गाड़ी आ गई।
अब इतने में यार पीछे भी एक बग्गी लेके बंदा आया था, उसको यार लीथल मार देता है।
दो हेल्थ है।
खैर अब इसके बाद यार मैं सामने की तरफ एक बंदे को नोक किया था तो मैं सामने की तरफ रश कर रहा था। अब रश करने से पहले मैं एक नेट करता हूँ जिससे कि कोई नोक वगैरह हो जाए। अब नोक तो कोई नहीं होता लेकिन इतना मेरे को कंफर्म था कि बंदे वहीं पे हैं तो लिट जरूर रहेंगे, इसलिए मैं सीधा रश कर देता हूँ। और मेरे भाई ये सिर्फ दो ही बंदे थे जिनको यार हम इजीली मार देते हैं। और इसी के साथ भाई ये वाले बंदे भी मर जाते हैं, मतलब ऑल डेड हो जाता है यहाँ पे। तो हम फटाक से इनकी क्रेट वगैरह लूटते हैं और इनकी क्रेट से यार मेरे को मिल जाती है एम टू फोर नाइन।
कौन है स्क्वाड था ना?
और बस अब देखो अब यहाँ पे हमने इनकी क्रेट वगैरह लूट के निकल पड़ते हैं यहाँ से।
पड़ी।
अब बंदे ढूंढते ढूंढते हम यहाँ से जैसे जा रहे थे ना भाई तभी अब मेरे को सामने एक बग्गी खड़ी हुई दिखाई देती है। अब बग्गी खड़ी है तो इसका मतलब बंदे भी जरूर होंगे और भाई बंदे होते भी हैं।
ओ ये रहे राइट में।
अब जैसी बग्गी रोकी भाई तभी सामने बंदा स्पॉट होता है।
इधर टू सिक्सटी के आसपास थे।
अब यहाँ पे मैं इसको कर देता हूँ नोक।
ठीक है।
अब सामने थोड़ा प्री फायर दिया। अब यार लीथल को इसका टीममेट दिख जाता है तो वो उसको नॉक कर देता है।
हाँ।
खैर अब इस वाले स्क्वाड का लास्ट वाला बंदा बचा था
मेरे को पूरा एंगल है।
और मेरे भाई इसको मार देता हूँ मैं। अब ये पहले मेरे को सपोर्ट हुआ, इसलिए मैं लीथल को बोलता हूँ भाई ये किल मेरा है, इसको ले मत ले, क्योंकि पहले मैंने इसको सपोर्ट किया है। खैर गाइस अब इसके बाद क्या थे कि यार हम अगेन ड्रॉप पे जा रहे थे।
वो ड्रॉप पे जा रही।
अब मैं जैसे ही ड्रॉप पे जा रहा था तभी मैं देखता हूँ कि ऑलरेडी एक स्क्वाड वहाँ पे मतलब लूट वगैरह कर रही है, तो मैं अपनी गाड़ी को यहीं पर रोक लेता हूँ।
साउथ ही।
अब मैं जैसे इसको मारने वाला था तभी यार मेरे को डीपी पड़ती है सामने की तरफ से, तो मैं बोलता हूँ भाई फटाक से गाड़ी में बैठ, ये जगह अच्छी नहीं है मतलब मारने के लिए, फाइट वगैरह लेने के लिए।
यहाँ से निकलो फंस जाएँगे।
तो मैं क्या करता हूँ पूरा लेफ्ट से फ्लैंक करता हूँ और भाई ये सामने वाले रिच पे चला जाता हूँ। अब यहाँ पर यार हमारे पास एक काफ़ी ज़्यादा अच्छी पोजीशन थी, क्योंकि यार हम सबसे ज़्यादा हाई एंड पे थे और हाई एंड वालों को हमेशा फ़ायदा भी होता है।
I think ये दोनों स्क्वाड है बस।
अब मैं जैसे इधर आता हूँ तभी यार मेरे को सामने ये बंदा दिखाई देता है। खैर यहाँ पर यार मैंने इसको बॉडी शॉट मारा। अब इसके बाद यार इस बंदे को पता चल गया था, मतलब इसने शायद हमें देख लिया होगा यहाँ पे आते हुए, तो ये पहली यार अपने यूएस का, यूएस को फोड़ के उसका कवर बना लेता है। खैर इतनी आसानी से तो यार मैं इसको छोड़ने वाला नहीं था। अब जैसे ये मेरे को मारने के लिए पिक करता है भाई साहब, मैं इसको शॉट मारता हूँ, लेकिन पता नहीं ये बॉडी शॉट क्यों लगा। और मेरे भाई सेकंड शॉट लग जाता है, हेड शॉट। खैर बदले में यार इसने भी मेरे को थोड़ा डैमेज दे दिया था, तो मैं सबसे पहले अपने आप को मेड किट लगाता हूँ एंड इसके तुरंत बाद भाई हम अपनी डासिया उठाते हैं और सीधा रस कर देते हैं सामने की तरफ।
यही है?
अब जो सामने मतलब जब हम रस करेंगे जो चीज़ होने वाली है ना, बस वो देखना आप।
हाँ। रेड जोन है।
अब सबसे पहले मैं नेड करता हूँ और मेरे भाई इसी के साथ हो जाती है ये वाले स्क्वाड वाइप। अब इस वाले स्क्वाड के जब मैंने दूसरे बंदे को नॉक किया था जिसने ब्लैक कलर के कपड़े पहन रखे थे, भाई उसको मैंने क्या ही नॉक किया। अब जो स्मोक में से फायरिंग हो रही थी ना, तो मेरे को लग रहा था कि ये दो दोनों बंदे मतलब इस, इस वाले स्क्वाड के जितने भी बाकी के बंदे वो स्मोक में ही होंगे, लेकिन एक काले कपड़े वाला भाई एकदम से लेफ्ट से आता है और भाई एकदम से मैं जो रिफ्लेक्स दिखाता हूँ ना, उसके लिए एक लाइक और एक सब्सक्राइब तो बनता है।
रेड जोन भी है।
तो यार जिन्होंने अभी तक लाइक एंड सब्सक्राइब नहीं करा भाई जल्दी से कर दो। खैर अब इसके बाद यार अपना नेक्स्ट जोन बन जाता है, तो हम वापस से डिसाइड करते हैं कि यार हम हाई एंड पे ही रहेंगे हम।
नॉक है उसे नॉक करो। शील्ड डाल रहा हूँ मैं।
अब यहाँ से यार मैं बंदों को सपोर्ट करने की कोशिश कर रहा था, क्योंकि यार मतलब ज़्यादा दूर से घास तो रेंडर होती नहीं है।
राइट है।
अब मैं इधर उधर यार स्कोप ओपन करके देख रहा था। अब मैं जैसे इधर आता हूँ और यार मैं देखता हूँ मेरे को सामने ड्रॉप दिखाई देता है। अब मैं ड्रॉप पे जैसे जूम करता हूँ तो अभी यार मेरे को एक और बंदा दिख जाता है।
जोन तो ओपन ही पूरा राइट में बस दो घर है वो भी बाहर हो गया।
अब ये वाला शॉट मिस हो गया।
हम्म ठीक है।
लेकिन मेरे भाई ये वाला नहीं होता। खैर यहाँ पर यार मैं इसको हेडशॉट मार के नॉक कर देता हूँ।
चलो।
अब जोन में सिर्फ इसके अलावा एक ही बंदा बचा था, तो भाई हम सीधा रस कर देते हैं गाड़ी उठा के सामने की तरफ।
गया ना।
अब ये नोक हुआ था तो मेरे को इतना पता था कि हाँ इसका टीममेट जो है वो अभी बाकी है। और ये क्या था कि भाई राइट हैंड साइड से आ रहा था, तो मैं अपने टीममेट को बोलता हूँ कि भाई इसका जो टीममेट होगा ना वो राइट हैंड साइड में ही कहीं लेट होगा, तो तू बस गाड़ी घुमा हमें दिख जाएगा। और भाई मेरा पूरा ध्यान राइट की तरफ था।
कर दूँ?
अब मैं जैसी तरह से जाता तब यार सामने वाले रिश्ते पे मेरे को इसका बंदा दिख जाता है। अब यहाँ पर यार ऑलमोस्ट मेरे को उस बंदे ने नॉक कर दिया था, लेकिन भाई मैं भी हार नहीं मानता, मैं भी घासों में फायरिंग करता रहता हूँ उसी डायरेक्शन में।
करता हूँ।
और भाई फाइनली हो जाता है यार अपना विनर विनर चिकन डिनर। तो गाइस कैसा लगा यार आपको आज का ये वाला गेम प्ले? गेम प्ले अच्छा लगा तो यार जरूर से एक लाइक करके जाना, और चैनल पे पहली बार आ रहे हो तो यार सब्सक्राइब करके उस बेल के आइकन को जरूर soul पे कर जाना, मतलब कर दो यार सब्सक्राइब। और बाकी चीज़ों के लिए आप मेरे को इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो, वहाँ पर यार मैं काफ़ी ज़्यादा एक्टिव रहता हूँ। तो इंस्टा के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में और कॉमेंट सेक्शन के टॉप पे मिल जाएगी। मैं मिलता हूँ आप सभी को फिर से एक और न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए see in the next game play, peace.